गोवा किनारी फोडो शूट रोहित वर्मा का स्थफेद लुक क्रिश्ना के खास अंदास को बया करता रोहित वर्मा का ये अंदास अमित खन्या का कैमरा और विक्टर की स्टाइलिंग भय नजारा है गोवा के मौर्जिम बीच का जहां पर मशूर फैशन डिजानर और बिग बॉस कंटेस्टन रोहित वर्मा करा रहे हैं पोरोशूट इस सफेग ड्रेस में रोहित का धीम है कृष्णा और अर्धनारिश्वर एक नारी की खुबजूर्टी और एक मर्द का अट्रक्शन सब मिला कर उनके इस ड्रेस का धीम है रोहित खुद एक डिजानर होने के साथ साथ कृष्णा के भक्त है और कुछ दास में देखिए अपना फोरशूट करा रहे है बीच किनारे हवाय चल रही है और ऐसे में रोहित की सफेड ड्रेस हवा में उड़कर एफेक्ट दे रही है वैसे इसकी स्टाइलिंग की है मशूर स्टाइलिश विक्टर ने जो देखिए रोहित की ड्रेस को कैसे सबार रहे है और इन सबी नजारों को अपने क्यामरे में उतार रहे हैं मशूर फोटाग्रफर अमित खन्ना कोवा का ये बीच इस वक बन गया है इन तीनों की इस खास क्रियेशन का नजारा जिसे हम भी आपके रहे हैं तो चलिए मिलते हैं इन तीनों से और देखते हैं कि आखिर फैशन का ये संगब कोवा की बीच पर कैसे हो रहा है तो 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 क्या हो रहा है पर फोटो शूट का नजारा कुछ अलगी था जलपरी सी बनी होई थी रोहित परोहित थां ने कुछ फूटिण किया उनिको शूटिय। पर्स्ताइम का रहा है जासे किया में आया होँ तो मैंने अमित को बरत्ता है अमित वस अफिशल फोटर्ग्राफर वरुबरु मिस्सर इंडिया अमित ने मेरे रिंदावन गाता शूट किया है तो मैंने अमित को रिक्ष्ट कर अमित मेरे को कुछ ऐसे गाज़ पिक्ट्छ चाहिए वाइट क्लेक्शन में वाइट को प्रूप्छिछन में तो मैंने अपना वाइट क्लेक्शन में वाइट क्लेक्शन में वाइट क्लेक्शन में उसको मैं अपनी कोई मॉडल बना के मैं शूट कर लेता हूँ और अमित वाइट कर लेता हूँ उसे कार रुष्ट यो भी है क्यादी कर लो and he accommodated me with his hectic schedule I want to tell you something about Amit like you know there are a lot of people in our country you know like till the time you meet a person you don't know that person how fun loving and what a beautiful human being he is and when I call Amit for the first time from my Vrindavan Gakha collection he immediately said yes okay and I love him truly and when I connected with him on a spiritual way I think he's a great soul to work with and a great human being and an extremely talented photographer what our country can have Amit I mean after listening to all this I will get up in a little while but I'm so happy and I'm honored because first I shot with Rohit his Vrindavan Gakha and that was actually an honor for me and I was very happy to do it because we were looking out to associate for a very long time and I am very happy that today I got the chance to click on them because you know a lot of people think that we are only models or actors and you know we shoot only like for the conventional looking but I think everybody is beautiful and so is Rohit and we have seen that he is so good to pose actually models should learn how to pose and he has a very difficult outfit so I think the pictures are obviously very good because he is there in them and obviously Victor I work everyday I think my day is not complete if I have not worked with Victor so I am very glad to work with such beautiful people and I hope everybody likes the pictures what did you think of how the looks it was you know how did you think of what he was the idea of When I saw my collection they said that Rohit let's do very oxidized jewelry we would wear fun jewelry I'm wearing some clothes and I'm wearing some clothes you know in many years I was looking for a trip I knew that Rohit what's wearing I asked them to ask me when I was wearing a suit of me and I still remember विक्टर ते तंक की रिटा really nice तो कि मी भूल ही मुझा दियो थे जमां ते लाणा की भी मुझाल्ग ळे बीडिर ते एकं रूना के गिए पतनी वे लुकानी चेएstar अमे नहीं दो लाल किये व हैं मुठवार हुम रंचा झाहना करेंगे और जो मेरा फ्रेंट रियान भी है तो इसको बहुत इसको बहुत इसको सकती है बच आइख एवरीबडी गएराफ चांच वट विक्टर वे नाइस परसे बड़ी तालंटेज एन वरी हार्ड वर्किंग परसे तो इसको बच्छ भीट है आज रहा है है तो इसको आज तो इसको आज एक आप्नी केमरे में परकिंगे एक पास नहीं कर देशिए तहकर आए ताकि जो वह थीम है वह उभर कराए ताकि प्रमाची के साथ अज तक भी रहा है झाल